आज की इस एपिसोड में हम डिस्कस करने वाले हैं अडानी विलमार स्टॉक के बारे में। बहुत सारे न्यूज इस स्टॉक को लेकर के ट्रेंड होते दिख रहे थे, जहां हेडलाइन ये थी कि अडानी इंटरप्राइजेज अपने स्टेक जो 44% की है वो हटाने वाला है, कम करने वाला है, एग्जिट करने वाला है, जिसके बाद काफ़ी पैनिक हुई और स्टॉक ने अपने मेजर सपोर्ट को ब्रेकडाउन करा है। लेकिन अडानी के तरफ से ये क्लियरिफिकेशन आए कि ऐसा कुछ भी न्यूज़ नहीं है, ये एक रूमर है। और इस समय जो डिलॉइट ऑडिट को लेकर के न्यूज़ ट्रेंड हो रहा है वो इंडिविजुअल अडानी पोर्ट के हैं, ना कि अडानी विलमार या अडानी समूह के किसी और स्टॉक को। तो इस न्यूज़ को बिल्कुल मैनिपुलेट नहीं करेंगे, इसलिए मैं कहता हूं कि किसी भी न्यूज़ को सुनने से पहले उसके ऑथेंसिटी को एक बार देखें और उसके बाद ही रिएक्ट करेंगे। यहाँ इस समय 383 के प्राइस पे स्टॉक ट्रेड होते दिख रहा है। रिसेंट के इंडिविजुअल जो न्यूज़ थे उसको हमने ऑलरेडी डिस्कस करा। जो डिलीवरी दिख रही है वो बेटर दिख रही है और जो टेक्निकल ट्रेंड दिख रहे हैं वो अभी भी वीक दिख रहे हैं। इस स्टॉक के अगर वॉल्यूम को देखें तो आप पाएंगे कि एवरेज वॉल्यूम में ही स्टॉक ट्रेड होते दिख रहा है। और ये जो जोन है, यहाँ जो 328 और 60 के बीच का जो जोन है 328 और 384, ये एक मेजर सपोर्ट जोन है। और हमने देखा कि जिसने भी 100, 200, 500% के रिटर्न लिए हैं उन्होंने पैनिक में बाइंग करा है। वॉरेन बफेट के इसीलिए कोट हैं कि when everyone is greedy you need to be very caution and when everyone is caution you need should be greedy. तो यहाँ देखेंगे आपको ग्रीडी होने की ज़रूरत है। ये एक मेजर सपोर्ट जोन है जहाँ मुझे लगता है कि पहला टारगेट 520, दूसरा 720 और तीसरा 1000 प्लस तक के लेवल्स दिखेंगे। तो क्रैश जैसी न्यूज़ कुछ भी नहीं है। अगर आपका होरिजन मोर देन 2 ईयर है तो श्योरली इस स्टॉक को एवरेज आउट करते दिख सकते हैं, बल्कि शॉर्ट टर्म ट्रेडर बिल्कुल इग्नोर करे। शॉर्ट टर्म ट्रेडर को 424 के ऊपर ही लॉन्ग करना है, तब तक के लिए इग्नोर करेंगे।